इलेक्रोल बॉंड के साथ यूनीक अल्फा निमारिक नंबर की जानकारी नहीं देने पर सोमवार को सुप्रीम कोट में सुनवाई हुई कोट ने 16 मार्च को इस मामले में स्टेट बैंक आफ इंडिया को नोटिस जारी किया था कोट ने बैंक से 18 मार्च तक बॉंड नंबर की जानकारी नहीं दे जाने पर जवाब मांगा था बता दे कि सुप्रीम कोट ने इस बियाई को कड़ी फटकार लगाई कोट ने इस बियाई के चेर्मैन से कहा कि आप 21 मार्च शाम 5 बजे तक एक एफिडिविट भी दाखिल कीजिए कि आपने कोई जानकारी नहीं चिपाई है बैंच ने 11 मार्च के फैसले में इस बियाई को बॉंड की पूरी डीटेल खरीदी की तारीक, खरिदार का नाम, कैटिगरी की जानकारी देने के निर्देश दिये थे हाला कि एस बियाई ने सिर्फ बॉंड खरीदने वालों और कैश कराने वालों की जानकारी दी थी डेटा में इस बात का खुलासा नहीं किया गया था कि किस डोनर की किस राजनेतिक पार्टी को कितना चंदा दिया गया है या और कोई डीटेल नहीं देंगे तो उन्होंने बोला है कि सारे ही डीटेल जो भी उनके पास बारे में हो वो पूरे के पूरे डिस्क्लोस करें और स्टेट बैंक के चेर्मन से बोला है कि वो थर्जडे की शाम तक एफिडेविट कोर्ट में फाइल कर दें कि उन्होंने ये सब डिस्क्लोज कर दिया है और एलेक्शन कमिशन इस सारे बॉंड नंबर्स के साथ सारे बॉंड के डीटेर्स तुरंत पब्लिकली डिस्क्लोज कर दें